नमस्कार, श्रीमद् वाल्मीकि रामायण अखंड पाठ में स्वागत करती हूँ आप सबका। आज हम पढ़ रहे हैं त्रयोविंश अर्थात तेईसवां सर्ग उत्तरकांड से। रावण यमराज पर विजय प्राप्त करके बहुत प्रसन्न है। यद्यपि यमराज ने केवल ब्रह्मा के वरदान की रक्षा करने के लिए रावण के साथ युद्ध करना स्वीकार कर दिया और रावण स्वतः ही विजयी हो गया। इसमें रावण का कोई पराक्रम नहीं है, किंतु उसका घमंड और उसका अभिमान तो सातवें आसमान पर पहुंच चुका है और अब तो वो सर्वत्र अपना अधिकार जमाने के लिए निकल चुका है। आज के सर्ग में है रावण की nivatkavach नामक दैत्यों से मैत्री, तत्पश्चात कालकेयों का वध तथा वरुण पुत्रों की पराजय। तो चलिए प्रारंभ करते हैं आज का पाठ। ततो जित्वा दशग्रीवो यमं त्रिदश पुङ्गवं रावणस्तु रणश्लाघी स्वसहायान् ददर्शः। ततो रुधिरसिक्ताङ्गं प्रहारैर्जर्जरीकृतं रावणं राक्षसा दृष्ट्वा विस्मयं समुपागमन्। जयेन वर्धयित्वा च मारीच प्रमुखास्ततः पुष्पकं भेजिरे सर्वे सान्त्विता रावणेन तु। ततो रसातलं रक्षः प्रविष्टः पयसां निधिं दैत्योरगगणाध्युष्टं वरुणेन सुरक्षितं। स तु भोगवतीं गत्वा पुरीं वासुकिपालितां कृत्वा नागान् वशे हृष्टो ययौ मणिमयीं पुरीं।
तो अगस्त्य जी कहते हैं श्री राम से आगे कि हे रघुनंदन, देवेश्वर यम को पराजित करके युद्ध का हौसला रखने वाला दशग्रीव रावण अपने सहायकों से मिला। उसके सारे अंग रक्त से नहा उठे थे और प्रहारों से जर्जर हो गए थे। इस अवस्था में रावण को देखकर उन राक्षसों को बड़ा विस्मय हुआ। महाराज की जय हो ऐसा कहकर रावण की अभ्युदय कामना करके वे मारीच आदि सब राक्षस पुष्पक विमान पर बैठे।
उस समय रावण ने उन सबको सांत्वना दी। तदनंतर वह राक्षस रसातल में जाने की इच्छा से दैत्यों और नागों से सेवित तथा वरुण के द्वारा सुरक्षित जल निधि समुद्र में प्रविष्ट हुआ। नागराज वासुकी द्वारा पालित भोगवती पुरी में प्रवेश करके उसने नागों को अपने वश में कर लिया और वहां से हर्षपूर्वक मणिमयी पुरी को प्रस्थान किया। निवातक वचास्तत्र दैत्यालब्ध वरावसन् राक्षसस्तान् समागम्य युद्धाय समुपाह्वयत्। ते तु सर्वे सुविक्रान्ता दैतेया बलशालिनः नानाप्रहरणास्तत्र प्रहृष्टा युद्धदुर्मदाः। शूलैस्त्रिशूलैः कुलिशैः पट्टिशासि परश्वधैः अन्योन्यं बिभिदुः क्रुद्धा राक्षसा दानवास्तथा। तेषां तु युध्यमानानां साग्रह संवत्सरो गतः। न चान्यतरतस्तत्र विजयो वा क्षयोऽपि वा। ततः पितामहस्तत्र त्रैलोक्यगतिरव्ययः। आजगाम द्रुतं देवो विमानवरमास्थितः।
तो नागों को वश में अपने करके रावण मणिमयी पुरी में पहुंचा। उस पुरी में निवातकवच नामक दैत्य रहते थे, जिन्हें ब्रह्मा जी से उत्तम वर प्राप्त थे। उस राक्षस ने वहां जाकर उन सबको युद्ध के लिए ललकारा। वे सब दैत्य बड़े पराक्रमी और बलशाली थे, नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्र धारण करते थे तथा युद्ध के लिए सदा उत्साहित एवं उन्मत्त रहते थे। उनका राक्षसों के साथ युद्ध आरंभ हो गया। वे राक्षस और दानव कुपित हो एक दूसरे को शूल, त्रिशूल, वज्र, पट्टिश, खड्ग और फरसों से घायल करने लगे। उनके युद्ध करते हुए एक वर्ष से अधिक समय व्यतीत हो गया, किंतु उनमें से किसी भी पक्ष की विजय या पराजय नहीं हुई। तब त्रिभुवन के आश्रयभूत अविनाशी पितामह भगवान ब्रह्मा एक उत्तम विमान पर बैठकर वहां शीघ्र ही आए।
निवातकवचानां तु निवार्य रणकर्मत वृद्धः पितामहो वाक्यम् उवाच विदितार्थवत्।
न ह्ययं रावणो युद्धे शक्यो जेतुं सुरासुरैः। न भवन्तः क्षयं नेतुमपि सामरदानवैः। राक्षसस्य सखित्वं च भवद्भिः सह रोचते। अविभक्ताश्च सर्वार्थाः सुहृदां नात्र संशयः। ततो अग्निसाक्षिकं सख्यं कृतवांस्तत्र रावणः। निवातकवचैः सार्धं प्रीतिमानभवत् तदा। अर्चितस्तैर्यथा न्यायं संवत्सरमथोषितः। स्वपुरान्निर्विशेषं च प्रियं प्राप्तो दशाननः।
तो बूढ़े पितामह ने निवातक वचों के उस युद्ध कर्म को रोक दिया और उनसे स्पष्ट शब्दों में यह बात कही, दानवों, समस्त देवता और असुर मिलकर भी युद्ध में इस रावण को परास्त नहीं कर सकते। इसी तरह समस्त देवता और दानव एक साथ आक्रमण करें तो भी वे तुम लोगों का संहार नहीं कर सकते। तुम दोनों में वरदान जनित शक्ति एक सी है, इसलिए मुझे तो यह अच्छा लगता है कि तुम लोगों के साथ इस राक्षस की मैत्री हो जाए, क्योंकि सुहृदों के सभी अर्थ भोग्य पदार्थ एक दूसरे के लिए समान होते हैं, पृथक पृथक बंटे नहीं रहते हैं। निस्संदेह ऐसी ही बात है। तब वहां रावण ने अग्नि को साक्षी बनाकर निवातक वचों के साथ मित्रता कर ली। इससे उसको बड़ी प्रसन्नता हुई। फिर निवातक वचों से उचित आदर पाकर वह एक वर्ष तक वहीं टिका रहा। उस स्थान पर दशानन को अपने नगर के समान ही प्रिय भोग प्राप्त हुए।
तत्रोपधार्य मायाना शतमेकं समाप्तवान्। सलिलेन्द्रपुरान्वेषी भ्रमति स्म रसातलम्। ततो अश्मनगरं नाम कालकेयैरधिष्ठितं। गत्वा तु कालकेयांश्च हत्वा तत्र बलोत्कटान्। शूर्पणख्याश्च भर्तारमसिना प्राचिन्न तदा। श्यालं च बलवन्तं च विद्युज्जिह्वं बलोत्कटं। जिह्वया संलिहन्तं च राक्षसं समरे तदा। तं विजित्य मुहूर्तेन जघ्ने दैत्यांश्चतुःशतम्।
ततः पाण्डुरमेघाभं कैलासमिव भास्वरं वरुणस्यालयं दिव्यमपश्यत् राक्षसाधिपः।
तो उसने अब निवातक वचों से सौ प्रकार की मायाओं का ज्ञान प्राप्त किया। उसके बाद वह वरुण के नगर का पता लगाता हुआ रसातल में सब ओर घूमने लगा। घूमते घूमते वह अश्म नामक नगर में जा पहुंचा, जहां कालकेय नामक दानव निवास करते थे। कालकेय बड़े बलवान थे। रावण ने वहां उन सब का संहार करके शूर्पणखा के पति उत्कट बलशाली अपने बहनोई महाबली विद्युत जिह्वा को, जो उस राक्षस को समरांगण में चाट जाना चाहता था, तलवार से काट डाला। उसे परास्त करके रावण ने दो ही घड़ी में चार सौ दैत्यों को मौत के घाट उतार दिया। तत्पश्चात उस राक्षस राज ने वरुण का दिव्य भवन देखा, जो श्वेत बादलों के समान उज्जवल और कैलाश पर्वत के समान प्रकाशमान था।
क्षरन्तीं च पयस्तत्र सुरभिं गामवस्थितां यस्याः पयोऽभिनिष्पन्दात् क्षीरोदो नाम सागरः। ददर्श रावणस्तत्र गोवृषेन्द्रवरारणिं यस्माच्चन्द्रः प्रभवति शीतरश्मिर्निशाकरः। इयं समाश्रित्य जीवन्ति फेनपाः परमर्षयः। अमृतं यत्र चोत्पन्नं स्वधा च स्वधभोजिनां। यां ब्रुवन्ति नरालोके सुरभिं नाम नामतः। प्रदक्षिणं तु तां कृत्वा रावणः परमाद्भुतां प्रविवेश महाघोरं गुप्तं बहुविधैर्बलैः। ततो धाराशताकीर्णं शारदाभ्रनिभं तदा नित्यप्रहृष्टं ददृशे वरुणस्य गृहोत्तमम्।
तो रावण पहुंच गया है वरुण के दिव्य भवन के पास। वहीं उसने देखा सुरभि नाम की गौ भी खड़ी थी, जिसके थनों से दूध झर रहा था। कहते हैं सुरभि के ही दूध की धारा से क्षीर सागर भरा हुआ है। तो रावण ने महादेव जी के वाहन भूत महावृषभ की जननी सुरभि, जिससे शीतल किरणों वाले निशाकर चंद्रमा का प्रादुर्भाव हुआ है। सुरभि से क्षीर समुद्र और क्षीर समुद्र से आविर्भाव हुआ है, ऐसी मान्यता है।
तो उन्हीं चंद्रदेव के उत्पत्ति स्थान और क्षीर समुद्र का आश्रय लेकर फेन पीने वाले महर्षि जीवन धारण करते हैं। उस क्षीर सागर से ही सुधा तथा स्वधा भोजी पितरों की स्वधा प्रकट हुई है। लोक में जिनको सुरभि नाम से पुकारा जाता है, उन परम अद्भुत गौ माता की परिक्रमा करके रावण ने नाना प्रकार की सेनाओं से सुरक्षित महाभयंकर वरुणालय में प्रवेश किया। वहाँ प्रवेश करके उसने वरुण के उत्तम भवन को देखा, जो सदा ही आनंदमय उत्सव से परिपूर्ण, अनेक जल धाराओं फव्वारों से व्याप्त तथा शरतकाल के बादलों के ही समान उज्जवल था।
ततो हत्वा बलाध्यक्षान् समरे तैश्च ताडितः अब्रवीच्च ततो योधान् राजा शीघ्रं निवेद्यताम्। युद्धार्थी रावणः प्राप्तस्तस्य युद्धप्रदीयतां वदवान भयं ते अस्ति निर्जितोऽस्मीति साञ्जलिः। एतस्मिन्ननन्तरे क्रुद्धा वरुणस्य महात्मनः पुत्राः पौत्राश्च निष्क्रामन् गौश्च पुष्कर एव च। ते तु तत्र गुणोपेता बलैः परिवृताः स्वकैः युक्त्वा रथान् कामगमानुद्यद्भास्करवर्चसः। ततो युद्धं समभवत् दारुणं रोमहर्षणं सलिलेन्द्रस्य पुत्राणां रावणस्य च धीमतः।
तो रावण ने वरुण के भवन में प्रवेश कर लिया है। तदनंतर वरुण के सेनापतियों ने समर भूमि में रावण पर प्रहार किया। फिर रावण ने भी उन सबको घायल करके वहां के योद्धाओं से कहा, तुम लोग राजा वरुण से शीघ्र जाकर मेरी यह बात कहो। राजन, राक्षस राज रावण युद्ध के लिए आया है। आप चलकर उससे युद्ध कीजिए अथवा हाथ जोड़कर अपनी पराजय स्वीकार कीजिए, फिर आपको कोई भय नहीं रहेगा। इसी बीच में सूचना पाकर महात्मा वरुण के पुत्र और पौत्र क्रोध से भरे हुए निकले। उनके साथ गऊ और पुष्कर नामक सेनाध्यक्ष भी थे। वे सब के सब सर्वगुण संपन्न तथा उगते हुए सूर्य के तुल्य तेजस्वी थे। इच्छानुसार चलने वाले रथों पर हो अपनी सेनाओं से घिरकर वे वहां युद्ध स्थल में आए। फिर तो वरुण के पुत्रों और बुद्धिमान रावण में बड़ा भयंकर युद्ध छिड़ गया, जो रोंगटे खड़े कर देने वाला था।
अमात्यैश्च
वीर्यैर्दशग्रीवस्य रक्षसः। वारुणं तद्बलं सर्वं क्षणेन विनिपातितं। समीक्ष्य स्वबलं सङ्ख्ये वरुणस्य सुतास्तदा। अर्दिताः शरजालेन निवृत्ता रणकर्मणः। महीतलगतास्ते तु रावणं दृश्य पुष्पके। आकाशमाशु विविशुः स्यन्दनैः शीघ्रगामिभिः। महदासीत् ततस्तेषां तुल्यं स्थानमवाप्यत। आकाशयुद्धं तुमुलं देवदानवयोरिव। ततस्ते रावणं युद्धे शरैः पावकसन्निभैः विमुखीकृत्य संहृष्टा विनेदुर्विविधान् रवान्।
राक्षस दशग्रीव के महापराक्रमी मंत्रियों ने एक ही क्षण में वरुण की सारी सेना को मार गिराया। युद्ध में अपनी सेना की यह अवस्था देख वरुण के पुत्र उस समय बाण समूहों से पीड़ित होने के कारण कुछ देर के लिए युद्ध कर्म से हट गए। भूतल पर स्थित होकर उन्होंने जब रावण को पुष्पक विमान पर बैठा देखा, तब वे भी शीघ्रगामी रथों द्वारा तुरंत ही आकाश में जा पहुँचे। अब बराबर का स्थान मिल जाने से रावण के साथ उनका भारी युद्ध छिड़ गया। उनका वह आकाश युद्ध देव दानव संग्राम के समान भयंकर जान पड़ता था। उन वरुण पुत्रों ने अपने अग्नितुल्य तेजस्वी बाणों द्वारा युद्ध स्थल में रावण को विमुख करके बड़े हर्ष के साथ नाना प्रकार के स्वरों में महान सिंहनाद किया।
ततो महोदरः क्रुद्धो राजानं वीक्ष्य धर्षितं त्यक्त्वा मृत्युभयं वीरो युद्धाकाङ्क्षी व्यलोकयत्। तेन ते वारुणा युद्धे कामगाः पवनोपमाः महोदरेण गदया हयास्ते प्रययुः क्षितिं। तेषां वरुणसूनूनां हत्वा योधान् हयान् शतान् मुमोचाशु महानादं विरथान् प्रेक्ष्यतां स्थितान्। ते तु तेषां रथाः साश्वाः सहसारथिभिर्वरैः
महोदरेण निहताः पतिताः पृथिवीतले। ते तु त्यक्त्वा रथान् पुत्रा वरुणस्य महात्मनः। आकाशे विष्ठिताः शूराः स्वप्रभावान्नवे व्यथुः।
तो राजा रावण को तिरस्कृत हुआ देख महोदर को बड़ा क्रोध हुआ। उसने मृत्यु का भय छोड़कर युद्ध की इच्छा से वरुण पुत्रों की ओर देखा। वरुण के घोड़े युद्ध में हवा से बातें करने वाले थे और स्वामी की इच्छा के अनुसार चलते थे। महोदर ने उन पर गदा से आघात किया। गदा की चोट खाकर वे घोड़े धराशायी हो गए। वरुण पुत्रों के योद्धाओं और घोड़ों को मारकर उन्हें रथहीन हुआ देख महोदर तुरंत ही जोर जोर से गर्जना करने लगा। महोदर की गदा के आघात से वरुण पुत्रों के वे रथ घोड़ों और श्रेष्ठ सारथियों सहित चूर चूर हो पृथ्वी पर गिर पड़े। महात्मा वरुण के वे शूरवीर पुत्र उन रथों को छोड़कर अपने ही प्रभाव से आकाश में खड़े हो गए। उन्हें तनिक भी व्यथा नहीं हुई।
धनुंषि कृत्वा सज्जनानि विनिर्भिद्य महोदरं रावणं समरे क्रुद्धाः सहिताः समवारयन्। सायकैश्चाप विभ्रष्टैर्वज्रकल्पैः सुदारुणैः दारयन्ति स्म संक्रुद्धा मेघा इव महागिरिं। ततः क्रुद्धो दशग्रीवः कालाग्निरिव मूर्छितः। शरवर्षं महाघोरं तेषां मर्म स्वपातयत्। मुसलानि विचित्राणि ततो भल्लशतानि च। पट्टिशाश्चैव शक्तिश शतघ्निर्महतीरपि पातयामास दुर्धर्षस्तेषामुपरिविष्ठितः। अपविद्धास्तु ते वीरा विनिष्पेतुः पदातयः। ततस्तेनैव सहसा सीदन्ति स्म पदातिनः। महापङ्कम् इवासाद्य कुञ्जराः षष्टिहायनाः। सीदमानान् सुतान् दृष्ट्वा विह्वलान् स महाबलः। ननाद रावणो हर्षान् महानम्बुधरो यथा।
तो महात्मा वरुण के उन शूरवीर पुत्रों ने हार नहीं मानी, अपने धनुषों पर प्रत्यंचा चढ़ाई और महोदर को क्षत विक्षत करके एक साथ कुपित हो रावण को घेर लिया। फिर वे अत्यंत कुपित हो किसी महान पर्वत पर जल की धारा गिराने वाले मेघों के समान धनुष से छूटे हुए वज्र तुल्य भयंकर सायकों द्वारा रावण को विदीर्ण करने लगे। यह देख दशग्रीव प्रलय काल की अग्नि के समान रोष से प्रज्वलित हो उठा और उन वरुण पुत्रों के मर्म स्थानों पर महाघोर बाणों की वर्षा करने लगा। पुष्पक विमान पर बैठे हुए उस दुर्धर्ष वीर ने उन सब के ऊपर विचित्र मूसलों, सैकड़ों भल्लों, पट्टिशों, शक्तियों और बड़ी बड़ी शतघ्नियों का प्रहार किया। उन अस्त्र शस्त्रों से घायल हो वे पैदल वीर पुनः युद्ध के लिए आगे बढ़े, परंतु पैदल होने के कारण रावण की उस अस्त्र वर्षा से ही सहसा संकट में पड़कर बड़ी भारी कीचड़ में फंसे हुए साठ वर्ष के हाथी के समान कष्ट पाने लगे। वरुण के पुत्रों को दुखी एवं व्याकुल देख महाबली रावण महान मेघ के समान बड़े हर्ष से गर्जना करने लगे।
ततो रक्षो महानादान मुक्त्वा हन्ति स्म वरुणान्। नानाप्रहरणोपेतैर्धारापातैरिवाम्बुदः। ततस्ते विमुखाः सर्वे पतिता धरणीतले। रणात् स्वपुरुषैः शीघ्रं गृहाण्येव प्रवेशिताः। तानब्रवीत् ततो रक्षो वरुणाय निवेद्यताम्। रावणं त्वब्रवीन्मन्त्री प्रहासो नाम वारुणः। गतः खलु महाराजो ब्रह्मलोकं जलेश्वरः। गान्धर्वं वरुणः श्रोतुं यं त्वमाह्वयसे युधि। तत्कितव यथा वीर परिश्रम्य गते नृपे। ये तु सन्निहिता वीराः कुमारास्ते पराजिताः। राक्षसेन्द्रस्तु तच्छ्रुत्वा नाम विश्राव्य चात्मनः। हर्षान्नादं विमुञ्चन् वै निष्क्रान्तो वरुणालयात्। आगतस्तु पथा येन तेनैव विनिवृत्य सः। लङ्कामभिमुखो रक्षो नभस्तलगतः
तो ययौ। तो रावण बहुत प्रसन्न हो गया वरुण के पुत्रों को दुखी देख। तो जोर जोर से सिंहनाद करके वह निशाचर पुनः नाना प्रकार के अस्त्र शस्त्रों द्वारा वरुण पुत्रों को मारने लगा। मानो बादल अपनी धारावाहिक वृष्टि से वृक्षों को पीड़ित कर रहा हो। फिर तो वे सभी वरुण पुत्र युद्ध से विमुख हो पृथ्वी पर गिर पड़े। तत्पश्चात उनके सेवकों ने उन्हें रणभूमि से हटाकर शीघ्र ही घरों में पहुंचा दिया। तदनंतर उस राक्षस ने वरुण के से कहा, अब वरुण से जाकर कहो कि वे स्वयं युद्ध के लिए आए। तब वरुण के मंत्री प्रभास ने रावण से कहा, राक्षस राज, जिन्हें तुम युद्ध के लिए बुला रहे हो, वे जल के स्वामी महाराज वरुण संगीत सुनने के लिए ब्रह्मलोक में गए हुए हैं। वीर, राजा वरुण के चले जाने पर यहाँ युद्ध के लिए व्यर्थ परिश्रम करने से तुम्हें क्या लाभ? उनके जो वीर पुत्र यहाँ मौजूद थे, वे तो तुमसे परास्त हो ही गए। तो मंत्री की यह बात सुनकर राक्षस राज रावण वहाँ अपने नाम की घोषणा करके बड़े हर्ष से सिंहनाद करता हुआ वरुणालय से बाहर निकल गया। वह जिस मार्ग से आया था उसी से लौटकर आकाश मार्ग से लंका की ओर चल दिया। तो इस प्रकार एक बार फिर महाराज वरुण देव की अनुपस्थिति में ही वरुण पुत्रों पर विजय प्राप्त कर रावण चल दिया है पुनः लंकापुरी की ओर। तो यहाँ पर हम श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के उत्तरकांड में तेईसवां सर्ग पूरा करते हैं। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकिये आदि काव्ये उत्तरकांडे त्रयोविंशः सर्गः। ॐ श्री सीतारामचन्द्राभ्यां नमः।